हेलो एवरीवन, आज मैं आपसे शेयर करूंगी sirke wali mirch की रेसिपी। यहाँ पे मैं थोड़ी सी मिर्चें ली है, इनको ऑलरेडी मैं धो लिया था अच्छे से और अच्छी तरह से सुखा लिया था। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। अब हम इनकी स्टेम है ना जो, इनको कट करेंगे। जितनी भी मिर्चें हैं सबकी स्टेम को हम इस तरह से कट कर देंगे। एकदम इजी और सिंपल सी रेसिपी है, आप फटाफट से इसको बना सकते हो। यहाँ पे मैं सारी मिर्चों की स्टेम को अलग कर दिया था। तो अब इसके बाद करना क्या है कि मैंने एक वुडन की स्टिक ली है। आप कोई भी बड़ी नीडल ले सकते हो या इस तरह की वुडन की स्टिक आपके पास हो तो वो ले लीजिए। इनको हम प्रिक करेंगे, इनको हम कट बिल्कुल भी नहीं करेंगे, बस इस तरह से प्रिक कर लीजिए, थोड़ा सा होल बना लीजिए, क्योंकि जब हम इसमें सिरका ऐड करेंगे ना वो अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाएगा। इस तरह से कर लीजिए आप, एक तरफ से होल कीजिए और वो होल दूसरी तरफ तक जाना चाहिए, जिस तरह से मैं कर रही हूँ आप देख लीजिए। हमारे घर में इस तरह से सिरके वाली मिर्ची बनती है, तो मैंने सोचा रेसिपी भी शेयर की जाए। यहाँ पे मैं सारी मिर्चों में होल कर दिया था। अब हम कांच का कंटेनर लेंगे और इसको सारी मिर्चें ना इसमें ऐड कर देंगे। इस तरह से आप मिर्चें बनाओगे ना बहुत ही टेस्टी बनती है। इसको कट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बस इस तरह से इसको प्रिक कर लीजिए। ये जो मैंने मिर्ची ली है ये थोड़ी सी तीखे वाली है, पर जब हम इसमें सिरका ऐड करते हैं तो सिरके से इसका तीखापन काफ़ी हद तक कम हो जाता है। अब यहाँ पे एक चम्मच नमक लेंगे हम, नमक इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही जाएगा। तो अब डालेंगे हम इसमें विनेगर, पहले थोड़ा कम ही डालेंगे, अगर ज़रूरत पड़ी तो हम दोबारा से विनेगर इसमें ऐड कर देंगे। अब अच्छी तरह से नमक को हम पहले डिज़ोल्व होने देंगे, अच्छी तरह से डिज़ोल्व कर लीजिए, उसके बाद ही हम इसको कंटेनर में ऐड करेंगे। तो यहाँ पे ये अच्छी तरह से डिज़ोल्व हो चुका था तो हम इसमें ऐड कर देंगे। अगर हमें सिरका की ज़रूरत और पड़ी तो हम दोबारा से सिरका इसमें ऐड करेंगे, क्योंकि अच्छी तरह से इसमें डिप होनी चाहिए, इतना आपको विनेगर इसमें डालना है। अब हम इसका लिड लगा देंगे और अभी ये खाने के लिए बिल्कुल भी रेडी नहीं हुई है। हम इसको कम से कम दो दिन तक धूप में रखेंगे। यहाँ पे मैं दो दिन के बाद इसको चेक कर रही हूँ तो हमारी सिरके वाली मिर्ची बन के बिल्कुल रेडी हो चुकी है। वैसे भी गर्मियों का टाइम है तो दो दिन में ये बन जाती है, दो से तीन दिन के अंदर। अगर आप इसको सर्दियों में बना रहे हो तो चार पाँच दिन की धूप लगा लीजिए इसको, क्योंकि सर्दियों में थोड़ी सी धूप दिखी नहीं होती है ना, तो सर्दियों में टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है। अब देख सकते हो इसका थोड़ा सा कलर भी चेंज हो जाता है और ये सॉफ्ट भी हो जाती है। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और शेयर कीजिए।